बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज जो हमने टॉपिक डिस्कस करना है वो chapter number five first year chemistry atomic structure, और उसका हम लेक्चर नंबर 16 डिस्कस कर रहे हैं और उसके अंदर हम X Ray Production को आज हम देखेंगे। बेसिकली ये दो, आपकी बुक के अंदर एक ही टॉपिक है, लेकिन ये दो पार्ट्स के अंदर कन्वर्ट कर दिया है मैंने। एक हम प्रोडक्शन ऑफ एक्सरेज को देखेंगे, इसके अंदर पूरी तरीके से हम एक्सरेज कैसे प्रोड्यूस होती है और उनके फीचर्स वगैरह को देख लेंगे, और फिर Moseley law की कंक्लूजन्स और उसकी इंपॉर्टेंस वगैरह को हम नेक्स्ट पार्ट के अंदर डिस्कस करेंगे, वो लेक्चर नंबर 17 के अंदर डिस्कस करेंगे। तो अभी हम स्टार्ट करते हैं लेक्चर नंबर 16, और जिसके अंदर हमने प्रोडक्शन ऑफ एक्सरेज को देखना है। तो एक्सरेज की प्रोडक्शन से पहले हम क्या कर लेते हैं, एक्सरेज को डिफाइन कर लेते हैं कि एक्सरे को कैसे हम डिफाइन कर सकते हैं। ठीक है जी, तो बेसिकली इसकी डेफिनेशन के दो पार्ट्स होते हैं। एक्सरेज अगर हम उसको डिफाइन करेंगे तो दो पार्ट्स होंगे, और पहला जो पार्ट है उसको हम कैसे डिफाइन करेंगे कि ये जो एक्सरेज होती है ये क्या होती है, electromagnetic radiations, electromagnetic radiations of very short wavelength. ठीक है जी, तो पहला पार्ट क्या बन जाएगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है ऑफ वेरी शॉर्ट वेवलेंथ जो है उसे हम एक्सरेज कहते हैं। ठीक है जी, और इसकी शॉर्ट वेवलेंथ कितनी होती है, 0.04 से लेके एट एंगस्ट्रम जो है वो होती है। और एंगस्ट्रम का आपको पता है, मैंने आपके पिछली वीडियोस के अंदर भी बता रखा है कि एंगस्ट्रम होता है ten raised power minus ten metre. ये यूनिट ऑफ लेंथ ही है, बाकी प्रीफिक्सेस की तरह नहीं कि उसके अंदर यूनिट शामिल नहीं होता, लेकिन एंगस्ट्रम के अंदर यूनिट भी शामिल होता है। तो अगर एमसीक्यू में आ जाए कि यूनिट ऑफ लेंथ कौन सा है, पिको, नैनो, माइक्रो और साथ में एंगस्ट्रम हो, तो आपने एंगस्ट्रम को टिक करना है। अगर माइक्रोन आ जाता है, माइक्रो की जगह पर माइक्रोन आ जाता है, तो उसमें भी मीटर का यूनिट जो है वो शामिल हो जाता है। ठीक है जी, तो सबसे पहला पॉइंट क्या हो गया कि electromagnetic radiations of very short wavelength, और वेवलेंथ मैंने आपको बता दी 0.04 से लेके 8 एंगस्ट्रम तक इसकी वेवलेंथ होती है। और ये प्रोड्यूस कैसे होती है, इसका दूसरा पार्ट आ जाएगा। ठीक है जी, कि ये प्रोड्यूस कैसे होती है, तो produce when high energy electrons, ये एक्सरेज प्रोड्यूस हो रही है, और ये कब प्रोड्यूस हो रही है, यहां से हम कैथोड रेज यानी इलेक्ट्रॉन्स, तो हाई एनर्जी इलेक्ट्रॉन्स जब एनोड से टकराते हैं, और एनोड यहां पर हमने कौन सा लिया हुआ है, हैवी मेटल एनोड लिया हुआ है। हैवी का मतलब जिसका एटॉमिक मास या एटॉमिक नंबर ज्यादा होता है। ठीक है जी, तो एटॉमिक मास जिसका ज्यादा होता है, 82 से एटॉमिक मास ज्यादा जिनका होता है उसे हम हैवी एटॉमिक मास वाला या हैवी मेटल कहते हैं। तो हमने क्या लेना है, हैवी मेटल लेना है। तो प्रोड्यूस, तो दूसरा पार्ट हम लिखते हैं कि produce when heavy metal anode, ठीक है जी, sorry, produce when high energy electrons strike with, produce when high energy electrons, electrons basically cathode rays ही है, ठीक है जी। तो produce when high energy electrons strike, टकराते हैं विद हैवी मेटल एनोड, ठीक है जी। तो हैवी मेटल एनोड के साथ जब हाई एनर्जी इलेक्ट्रॉन्स टकराते हैं तो उस केस में जो एक्सरेज प्रोड्यूस होती है जो कि वेरी शॉर्ट वेवलेंथ वाली है उसे हम क्या कहते हैं, एक्सरेज कहते हैं। तो ये प्रॉपर डेफिनेशन है। अगर आपके शॉर्ट क्वेश्चन के अंदर डेफिनेशन आ जाती है तो आपने यही डेफिनेशन लिखनी और उसकी वेवलेंथ बता देंगे और एक दो पॉइंट और बता देंगे तो आपके दो नंबर आ जाएंगे। मैं आपको बार बार कहता हूं कि जब भी डेफिनेशन आए या शॉर्ट क्वेश्चन आए तो उसको कलेक्टिवली तौर पर लिखने की कोशिश किया करें, सिर्फ जान छुड़ाने की बात ना किया करें। तो टोटल जो है उसको सही तरीके से अटेम्प्ट करने की कोशिश किया करें, ठीक है जी। अगर डेफिनेशन आ जाए तो डेफिनेशन के साथ दो तीन पॉइंट्स को और शामिल करना चाहिए, क्योंकि आप मैट्रिक लेवल पर नहीं है बल्कि एफएससी लेवल पर है, तो थोड़ा सा आपको इंप्रूव करना पड़ेगा उसको। पेपर अटेम्प्टेशन स्किल को आप इंप्रूव करें। तो उसके बाद इंस्ट्रूमेंटेशन की बात करते हैं जी। तो इंस्ट्रूमेंटेशन में अगर हम देखें तो आपने ये डायग्राम बनानी है और इसको लेबल कर देना है, सारी चीजों को बता देना है। जैसे ये वाली जो चीज है इसे हम कैथोड कहते हैं और ये मोलिब्डेनम ट्यूब के अंदर होती है और इसके अंदर होता क्या है जी, टंगस्टन फिलामेंट होता है, जिससे बेसिकली कैथोड रेज निकलेंगे। वो कहां से निकलेंगी, टंगस्टन फिलामेंट से निकलेंगी, ठीक है जी। अब यहां पर बीच में हमने क्या लिया हुआ है, कन्वेक्स लेंस। तो कन्वेक्स लेंस बेसिकली करेगा क्या, ये जो कैथोड रेज निकल रही है इनको एक जगह पर जाकर कन्वर्ज कर देगा, क्योंकि इनको कन्वर्जिंग लेंस भी कहते हैं कन्वेक्स को, ठीक है जी। तो यहां पर जाकर ये इसको क्या कर देगा, कन्वर्ज कर देगा। और ये क्या चीज है, हैवी मेटल एनोड हमने ली हुई है जिसको कॉपर ट्यूब के अंदर हमने रखा हुआ है, ठीक है जी। तो हैवी मेटल एनोड से जब ये हाई एनर्जी इलेक्ट्रॉन्स जाकर टकराते हैं, हाई एनर्जी कैसे होगी कि हमने वो जो कैथोड रेज है उनको एक ही पॉइंट पर मर्ज कर दिया है। जब आप बच्चे होंगे तो अभी भी आपने देखा होगा कि एक लेंस मिलता है कन्वर्ज, जिसको हम जो है ना चीजों को बड़ा करके छोटा करके, छोटा सा लेंस होता है, उसको चीजों को बड़ा करके छोटा करके देखते हैं। आपने ये एक्सपेरिमेंट लाजमी किया होगा कि उस लेंस की मदद से क्या होता है, एक जगह पर पॉइंट पर जो है ना रोशनी कन्वर्ज हो जाती है, थोड़ी सी ज्यादा हो जाती है। तो आपने सूरज की रोशनी के अंदर उसको कन्वर्ज करके एक पॉइंट पर और आपने पेपर को जलाने की एक्सपेरिमेंट लाजमी किया होगा। तो ऐसे ही यहां पर हो रहा है कि हम कन्वेक्स लेंस को इस्तेमाल करके वो सारी जो एनर्जी है, मतलब काफी सारी कैथोड रेज है, उनको एक पॉइंट पर मर्ज करने से होगा क्या कि ज्यादा एनर्जी हो जाएगी, और जब ज्यादा एनर्जी हो जाएगी तो यहां पर हाई एनर्जी से एक्सरेज प्रोड्यूस हो जाएगी। एक्सरेज प्रोड्यूस कैसे होती है वो हम आगे चल के देखते हैं। अभी हम, फिलहाल हम इंस्ट्रूमेंटेशन को देख रहे हैं। यहां पर वैक्यूम पंप लगा रखा है और ये एक्सरेज प्रोड्यूस हो रही है, ठीक है जी। तो ये था इसका इंस्ट्रूमेंटेशन। और जब इंस्ट्रूमेंटेशन हो जाती है तो फिर उसके बाद आपने वर्किंग के बारे में लिखना है कि एक्सरेज प्रोड्यूस होगी तो वो कहां से निकलेंगी, ठीक है जी। तो यहां पर हमने कहीं पर भी एक प्लाटिनियम जो है प्लेट होगी, उसके अंदर एक स्लिट जो है वो छोड़ी होगी, ठीक है जी। तो पहला पॉइंट जो है हम यहां पर लिख सकते हैं slit इन प्लाटिनियम प्लेट, ठीक है जी, प्लाटिनियम प्लेट के अंदर क्या होगी, पहले स्लिट होगी, तो उसमें से सबसे पहले, अ, जो कैथोड रेज है, सॉरी एक्स रेज जो है वहां से निकलेगी, ठीक है जी। अ, स्लिट इन प्लाटिनियम प्लेट से निकलने के बाद वो कहां से निकलेगी, एल्यूमिनियम विंडो से निकलेगी, ठीक है जी। तो सबसे पहले कहां से निकलेगी, प्लाटिनियम प्लेट पूरी होगी, उसमें से स्लिट में से निकलेगी, और फिर उसके बाद वो कहां से निकलेगी, एल्यूमिनियम विंडो से, ठीक है जी। एल्यूमिनियम विंडो से निकलने के बाद जो है उसने करना क्या है कि उसको हम गिराएंगे, एक हमारे पास क्रिस्टल मौजूद होता है, ठीक है जी, स्ट्राइक ऑन, स्ट्राइक ऑन हमारे पास एक क्रिस्टल होता है पोटाशियम फेरोसाइनाइड, ठीक है जी। तो पोटाशियम फेरोसाइनाइड जो है ये हमारे पास क्रिस्टल होता है, इसके ऊपर हमने स्ट्राइक करवाना है। स्ट्राइक करवाने के बाद जब ये निकलेगी तो हमने इसको फोटोग्राफिक प्लेट पर गिराना है, ठीक है जी। फिर हमने किस पर गिराना है जी, फोटोग्राफिक प्लेट। तो फोटोग्राफिक प्लेट पर जब हम गिराएंगे तो हमारे पास स्पेक्ट्रम जो है वो हासिल हो जाएगा, और वो जो स्पेक्ट्रम होगा वो क्या होगा, एक्सरे स्पेक्ट्रम होगा, ठीक है जी, जिससे हम एक्सरेज की प्रॉपर्टीज को हम अंदाजा लगा सकेंगे। तो कैसे करना है जी, सबसे पहले एक्सरेज जो प्रोड्यूस होगी उनको हमने गुजारना है किसके अंदर से, मतलब बाहर अगर निकलवाना है तो कैसे निकलवाएंगे जी। अ, सबसे पहले हमारे पास एक प्लेट होगी प्लाटिनियम की, उसमें स्लिट हमने छोटी सी स्पेस जो है वो छोड़ी होगी, वहां से निकलेगी और वो, अ, टकराएगी, अ, वो निकलेगी फिर कहां से, एल्यूमिनियम विंडो से। एल्यूमिनियम विंडो से निकलने के बाद हमने क्रिस्टल रखा होगा पोटाशियम फेरोसाइनाइड, तो उससे हम टकराएंगे, और जब उसको, अ, वो जो एक्सरेज है उससे टकरा लेगी, फिर उसके बाद उसको गिराना है किस पर, फोटोग्राफिक प्लेट पर। और जब फोटोग्राफिक प्लेट पर गिरेगी तो हमारे पास स्पेक्ट्रम हासिल होगा, और उस स्पेक्ट्रम को क्या कहेंगे, एक्सरे स्पेक्ट्रम, और उससे हम एक्सरेज की प्रॉपर्टीज का अंदाजा लगाएंगे। समझ में आ जाएगी बात। उसके बाद अब ये एक्सरेज प्रोड्यूस कैसे होती है वो हम देखते हैं कि यहां पर जो एक्सरेज प्रोड्यूस हो रही है वो कैसे प्रोड्यूस हो रही है। बेसिकली ये इनर शेल ट्रांजिशन होती है। इनर शेल ट्रांजिशन होती क्या है? इनर शेल ट्रांजिशन बेसिकली होती है कि, अ, इनर शेल किसे कहते हैं। इनर शेल का शायद मैंने आपको पहले भी यूट्यूब लेक्चर्स के अंदर बताया होगा कि इनर शेल होते हैं, वैलेंस शेल होता है, ठीक है जी, पेनल्टीमेट शेल होता है और साथ में इनर शेल होता है। इसको नोट डाउन आपने बुक्स पर या नोट्स पर आपने कर लेना है लाजमी कि इनर शेल क्या होते हैं, पेनल्टीमेट शेल क्या होते हैं और वैलेंस शेल क्या होता है। वैलेंस शेल क्या होता है, जो एटम के अंदर या एलिमेंट के अंदर सबसे आखिरी मदार होता है, आखिरी शेल होता है, उसे हम वैलेंस शेल कहते हैं, ठीक है जी, नोट डाउन आपने कर लेना है। पेनल्टीमेट शेल कहते हैं कि वैलेंस शेल के अंदर वाला जो शेल है उसे हम पेनल्टीमेट शेल कहते हैं, ठीक है जी। वैलेंस शेल के अंदर वाला जो शेल होता है उसे हम क्या कहते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल एक एटम के अंदर पांच शेल मौजूद है तो पांचवा जो शेल होगा उसे वैलेंस शेल कहेंगे, चौथा जो शेल होगा उसे पेनल्टीमेट शेल कहेंगे, और बाकी चौथे शेल को और बाकी तमाम अंदर वाले शेल्स को हम इनर शेल भी कह सकते हैं। वैलेंस शेल के अलावा तमाम जो अंदर वाले शेल्स होंगे उन्हें हम इनर शेल्स कहते हैं। तो इनर शेल ट्रांजिशन इनको हम कहते हैं। तो कैसे होती है, तो जब हम हाई एनर्जी इलेक्ट्रॉन यानी स्ट्राइकिंग इलेक्ट्रॉन को लेते हैं, जब हाई एनर्जी इलेक्ट्रॉन होगा तो वो हाई एनर्जी चीज को ही निकालेगा, तो ये इनर शेल वाले इलेक्ट्रॉन को निकालने की कोशिश करेगा और जब ये यहां से निकल जाएगा तो यहां पर क्या बन जाएगी, एक स्पेस बन जाएगी, ठीक है जी। और ये इलेक्ट्रॉन जो है, सॉरी ग्रीन कलर से ही बना देते हैं कि ये इलेक्ट्रॉन जो है वो निकल गया है, ठीक है जी, और साथ में स्ट्राइक करने वाला इलेक्ट्रॉन भी दूसरी साइड पर चला गया है, ठीक है जी। अब ये दोनों इलेक्ट्रॉन्स मौजूद है, एक हमारे पास जो है ना नॉकआउट इलेक्ट्रॉन्स, नॉकआउट इलेक्ट्रॉन है, ठीक है जी, और दूसरा जो है हमारे पास कौन सा है जी, स्ट्राइकिंग इलेक्ट्रॉन। ये दोनों जो है वो अब निकल गए हैं। अब इलेक्ट्रॉन निकलने के बाद यहां पर के शेल के अंदर क्या आ गई है, स्पेस आ गई है, ठीक है जी। अगर यहां पर स्पेस आ गई है तो ऊपर वाले शेल से इलेक्ट्रॉन के में जंप कर सकते हैं, और जब ऊपर वाले शेल से इलेक्ट्रॉन नीचे वाले में जंप करेंगे तो एनर्जी को क्या करेंगे, वो रिलीज करेंगे, ठीक है जी। लेट से मैं कहता हूं कि कोई भी इलेक्ट्रॉन जो है वो जंप कर सकता है। लेट से मैं कहता हूं कि ये वाला इलेक्ट्रॉन जो है ना वो डायरेक्ट जो है ना इसमें जंप कर रहा है, ठीक है जी। तो ये एनर्जी को रिलीज करेगा और जो एनर्जी को रिलीज करेगा वो एक्स रेज की सूरत में होगी, क्योंकि बहुत अंदर वाले शेल से हमने इलेक्ट्रॉन को निकाला था, हाई एनर्जी इलेक्ट्रॉन को निकाला था, तो जब ऊपर वाले इलेक्ट्रॉन नीचे वाले पहले शेल में आने की कोशिश करेंगे तो हाई एनर्जी रेज या फोटॉन्स को प्रोड्यूस करेंगे और उसे हम क्या कहेंगे, एक्स रेज कहेंगे। और ये सारी जो ट्रांजिशन हो रही है, ये जंपिंग, ट्रांजिशन का एक मतलब जंपिंग भी होता है, ट्रांजिट का मतलब क्या होता है, एक जगह से दूसरी जगह मूव कर जाना, ठीक है जी। तो ये जो जंपिंग हो रही है इनर शेल्स के अंदर हो रही है, इसलिए हम इसको क्या कहते हैं, इनर शेल ट्रांजिशन कहते हैं। तो इस तरीके से एक्सरेज प्रोड्यूस होती है। अब हमारे पास दो टाइप्स की सीरीज दे रखी है, वैसे तो काफी सारी हो सकती है लेकिन हम इन दो को ही ज्यादातर ऑब्जर्व करते हैं, के सीरीज और एल सीरीज। के सीरीज क्या होती है और एल सीरीज क्या होती है वो हमने देखना है। अगर इलेक्ट्रॉन जंप कर रहा होगा इनटू के शेल, अगर इलेक्ट्रॉन जंप कर रहा होगा इनटू के शेल तो उसे हम के सीरीज कहेंगे। जो फोटॉन आ रहे होंगे, जिन एनर्जी के वो आ रहे होंगे, उन्हें हम क्या कहेंगे, के सीरीज कहेंगे। अगर इलेक्ट्रॉन, दोबारा सुन लेंगे, अगर इलेक्ट्रॉन किसी भी ऑर्बिट से जंप कर रहा है, किसमें, के शेल के अंदर जंप कर रहा है, तो जिस एनर्जी का फोटॉन आएगा उसे हम किस में रखेंगे, के सीरीज के अंदर करेंगे। और इसको हम बता सकते हैं कि jump into, jump into K shell from any shell या ऑर्बिट, ठीक है जी, तो किसी भी ऑर्बिट से अगर वो जंप कर रहा है के शेल के अंदर तो उसे हम क्या कहेंगे, जो एनर्जी वो रिलीज करेगा वो के सीरीज के अंदर फॉल करेगी, ठीक है जी। अब यहां पर हम दो कैटेगरीज बना लेते हैं, एक के अल्फा सीरीज और एक के बीटा सीरीज, ठीक है जी। हमारे पास दो कैटेगरीज जो है ना वो कौन कौन सी बना लेते हैं जी, के अल्फा, ठीक है जी, और के बीटा। अब के अल्फा सीरीज क्या होती है और के बीटा सीरीज क्या होती है? अगर इलेक्ट्रॉन की जंपिंग एक ऑर्बिट का चेंज आया है, अगर इलेक्ट्रॉन की जो जंपिंग हुई है उसमें सिर्फ एक ऑर्बिट का अगर फर्क आया है तो उसे हम क्या कहेंगे, के अल्फा कहेंगे। और अगर दो ऑर्बिट का जंप आया है तो उसे हम के बीटा कहेंगे। और अगर तीन ऑर्बिट का जंप आता तो उसे हम क्या कहते हैं, हम उसे के गैमा कहते हैं, ठीक है जी। के गैमा भी हो सकता था लेकिन बहुत कम होता है, रेयर केसेस में होता है, ठीक है जी। तो के अल्फा क्या होगा जी हमारे पास, when during jumping, ठीक है जी, तो वन ऑर्बिट का जो जंप होगा, वन ऑर्बिट जंप अगर होगा तो उसे हम क्या कहेंगे, के अल्फा कहेंगे, ठीक है जी। अगर टू ऑर्बिट जंप होगा तो उसे हम क्या कहेंगे जी, ठीक है जी, टू ऑर्बिट्स जंप जो है उसे हम क्या कहेंगे, के बीटा कहेंगे। और थ्री ऑर्बिट जंप होगा तो उसे हम क्या कहेंगे, के गैमा कहेंगे। कैसे? अगर इलेक्ट्रॉन जो है वो जंप कर रहा है दूसरे से पहले शेल में, मतलब एम से के में जंप, सॉरी एल से के में जंप कर रहा है, ठीक है जी। अगर आ, हम इसको सीरीज वो लिख ही लेते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए, के, ठीक है जी, एल एम एन ओ। अगर इलेक्ट्रॉन दूसरे से पहले में जंप कर रहा है तो एक ऑर्बिट का फर्क आ रहा है, तो इसलिए हम इसको क्या कहेंगे, के अल्फा सीरीज कहेंगे। अगर ऑर्बिट जंप कर रहा है तीसरे से पहले में तो दो ऑर्बिट का फर्क आ रहा है और इसे हम क्या कहेंगे, के बीटा कहेंगे। और अगर ऑर्बिट एन यानी चौथे ऑर्बिट से पहले में जंप कर रहा है उसे हम क्या कहेंगे, के गैमा कहेंगे। और ज्यादातर के अल्फा के बीटा को ऑब्जर्व किया जाता है। वैसे ज्यादा एनर्जी वाला के गैमा होगा लेकिन हम उसको ज्यादातर ऑब्जर्व नहीं कर पाते, ठीक है जी। उसके बाद अब हम बात करते हैं एल सीरीज की। तो एल सीरीज की अगर हम बात करेंगे तो जंप जो है, ठीक है जी, जंप किसमें होगा जी, एन टू, क्योंकि एल सीरीज है तो एल शेल में ही जंप होना चाहिए, ठीक है जी। तो एल ऑर्बिट, एल ऑर्बिट के अंदर जंप होगा, ठीक है जी, फ्रॉम एनी ऑर्बिट, ये आपने खुद ही ऑब्जर्व कर लेना है, ठीक है जी। और इसके अंदर भी हमारे पास काफी सारी कैटेगरीज आ जाएगी, जैसे एल अल्फा आ जाएगा, एल बीटा आ जाएगा और एल गैमा आ जाएगा, तो ये सारे जंप जो है वो होंगे। और अगर एक ऑर्बिट का गैप आ रहा है ठीक है जी। अगर एक ऑर्बिट का गैप आ रहा है तो उसे हम क्या कहेंगे, एल अल्फा कहेंगे। अगर दो ऑर्बिट का गैप आ रहा है तो उसे हम क्या कहेंगे, एल बीटा कहेंगे। कैसे? अगर एल में जंप होना है, फॉर एग्जांपल वो जो स्ट्राइकिंग इलेक्ट्रॉन है उसने एल से इलेक्ट्रॉन को निकाल लिया है, जब एल से इलेक्ट्रॉन को निकाल लिया है अब एम एन या ओ से इलेक्ट्रॉन एल में जंप करेगा, तो अगर वो एम से एल में आ रहा है, तीसरे से दूसरे में आ रहा है, तो उसके अंदर एक ऑर्बिट का चेंज आ रहा है, तो इसलिए हम उसको क्या कहेंगे, एल अल्फा कहेंगे। अगर वो चौथे से दूसरे में आ रहा है तो दो ऑर्बिट्स का फर्क आ रहा है, तो उसे हम क्या कहेंगे, एल बीटा कहेंगे। अगर वो पांचवें यानी ओ से एल में आ रहा है तो तीन ऑर्बिट्स का फर्क आ रहा है, इसलिए एल गैमा कहेंगे, जो कि ज्यादा ऑब्जर्व नहीं किया जाता, तीन ऑर्बिट्स का गैप ज्यादातर नहीं आता। तो ये बातें समझ में आ जाएगी। पहले तो मैंने आपको के और एल सीरीज के बारे में बता दिया कि अगर जंप होगा के सीरीज में तो जो भी फोटॉन निकलेगा वो के सीरीज में जंप करेगा, ठीक है जी, फॉल करेगा। और दूसरा, अगर वो एल में जंप कर रहा है इलेक्ट्रॉन तो जो भी फोटॉन रिलीज होगा तो उसे हम क्या कहेंगे, एल सीरीज के अंदर वो फॉल करेगा, उसके अंदर एनर्जी उसकी फॉल करेगी, ठीक है जी। उसके बाद लास्ट में है जी छोटा सा रिलेशनशिप हमने थोड़ा सा देखना है। ये वैसे हम Moseley law के अंदर भी ब्रीफली उसको देखेंगे सही तरीके से, लेकिन हम थोड़ा सा यहां पर भी डिस्कस कर लेते हैं। और वो है कि relationship between E frequency, E क्या है जी, एनर्जी ऑफ फोटॉन, ये जो हमारे पास न्यू इसे कहते हैं, इसे फ्रीक्वेंसी कहते हैं, ये वेव नंबर है और वेवलेंथ है और एटॉमिक नंबर है। इन चीजों का आपस में रिलेशनशिप हमने देखना है। तो पहली चीज वेवलेंथ और एनर्जी, ये वैसे हमने पहले भी रिलेशनशिप I think देख रखे हैं, तो ज्यादा कोई आ, बड़ी बात नहीं होनी चाहिए आपके लिए। तो कैसे करेंगे जी, तो यहां पर हमारे पास एनर्जी, फ्रीक्वेंसी और वेव नंबर, ये तीनों चीजें जो है ये क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है एक दूसरे के। अगर किसी चीज की एनर्जी ज्यादा होती है तो उसका उसकी फ्रीक्वेंसी भी ज्यादा होती है, उसका वेव नंबर भी ज्यादा होता है, और मतलब ये तीनों चीजें एक दूसरे के साथ डायरेक्टली रिलेट करते हैं। ये हमने प्लांक्स क्वांटम थ्योरी के अंदर भी डिस्कस किया था, ठीक है जी। लेकिन वेवलेंथ जो है एक इन सब के क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो हम अगर रिलेशन लिखना चाहेंगे तो ऐसे लिख सकते हैं, एनर्जी, ठीक है जी, एनर्जी वेव नंबर, कॉमा के साथ डाल लेते हैं, एनर्जी फ्रीक्वेंसी वेव नंबर, ये सब जो है वेवलेंथ के क्या है जी, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। वेवलेंथ के क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। और अब यहां पर बेसिकली हमने इस चीज के साथ रिलेशन को देखना था, तो अगर हम इसकी चीज के साथ रिलेशन देखें तो एटॉमिक नंबर और एनर्जी का डायरेक्टली रिलेशन है। एटॉमिक नंबर और एनर्जी का क्या है, डायरेक्टली रिलेशन है। ऐसा क्यों है? Atomic number Z basically atomic number है ना, तो एटॉमिक नंबर बेसिकली क्या होता है, force of attraction on electron. अगर ये जो न्यूक्लियस है इलेक्ट्रॉन पर ज्यादा अट्रैक्शन लगा रहा होगा, ठीक है जी, बात को समझना है, अगर ये जो न्यूक्लियस है इस इलेक्ट्रॉन पर ज्यादा अट्रैक्शन लगा रहा होगा तो जाहिर सी बात है यहां पर कि इसको रिमूव करवाने के लिए एनर्जी ज्यादा देना पड़ेगी। बात को समझना है, अगर ये जो न्यूक्लियस है ये इलेक्ट्रॉन पर अट्रैक्शन ज्यादा लगा रहा है तो होगा क्या कि इसको रिमूव करवाने के लिए हमें ज्यादा एनर्जी देना पड़ेगी, और जब ज्यादा एनर्जी देना पड़ेगी तो ऊपर वाले ऑर्बिट से जब नीचे वाले ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन जंप करेगा तो वो ज्यादा एनर्जी जो है इमिट करेगा। ठीक है जी, और अगर ज्यादा एनर्जी इमिट करेगा तो इसका मतलब क्या हुआ कि एक्स रेज की एनर्जी क्या होगी, ज्यादा होगी ओवरऑल। ठीक है जी, तो अट्रैक्शन ज्यादा होने की वजह से, ठीक है जी, अगर मैं रिलेशन बनाना चाहूं वैसे आपके समझ के लिए, अगर एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर जो है वो ज्यादा होगा, ठीक है जी, तो अट्रैक्शन क्या होगी, ज्यादा होगी, और अगर अट्रैक्शन ज्यादा होगी तो हम कह सकते हैं कि एनर्जी क्या होगी, टू रिमूव इलेक्ट्रॉन वो भी क्या हो जाएगी, ज्यादा, और एक्स रेज जो प्रोड्यूस होगी बाद में जंपिंग की वजह से उनकी एनर्जी भी क्या होगी, ज्यादा होगी। ठीक है जी, तो एटॉमिक नंबर अगर ज्यादा होता है तो अट्रैक्शन ज्यादा होती है, और इलेक्ट्रॉन को रिमूव करवाने के लिए एनर्जी जो रिक्वायर होगी वो भी ज्यादा होगी, और जो बाद में रिलीज होगी वो भी ज्यादा होगी। तो एनर्जी और एटॉमिक नंबर का क्या है, डायरेक्ट रिलेशनशिप है। तो अगर एनर्जी और एटॉमिक नंबर का डायरेक्ट रिलेशनशिप है तो वेव नंबर के साथ भी और फ्रीक्वेंसी के साथ भी। ठीक है जी, अगर एनर्जी के साथ डायरेक्टली रिलेशन है एटॉमिक नंबर का तो फ्रीक्वेंसी और वेव नंबर के साथ भी क्या होगा, डायरेक्टली रिलेशन होगा, और वेवलेंथ के साथ जो है वो कौन सा रिलेशन हो जाएगा, इनवर्सली रिलेशन हो जाएगा। ठीक है जी, क्योंकि जो चीजें डायरेक्टली होती है वो सारे आपस में डायरेक्टली ही रहती है, और जो चीज इन्वर्सली होती है वो इन्वर्सली रहती है। ठीक है जी, तो अगर एटॉमिक नंबर और एनर्जी का, जो कि मैंने आपको बता दिया किस तरीके से डायरेक्टली रिलेशन है, तो वेव नंबर और फ्रीक्वेंसी और, अ, इनका भी डायरेक्टली रिलेशन होगा, और वेवलेंथ का क्योंकि एनर्जी के साथ क्या है, इन्वर्सली रिलेशन है, तो एटॉमिक नंबर के साथ भी क्या होगा, इन्वर्सली रिलेशन होगा। ठीक है जी, तो ये था प्रोडक्शन ऑफ एक्सरेज, और इसके अंदर हमने उसकी डेफिनेशन को देखा, उसके इंस्ट्रूमेंटेशन को देखा, उसकी वर्किंग को देखा कि कैसे एक्सरेज को प्रोड्यूस कर सकते हैं, प्रोडक्शन ऑफ एक्सरेज भी कह सकते हैं बेसिकली उसको, तो कैसे प्रोड्यूस किया। फिर उसके बाद जो है ना ओरिजिन ऑफ एक्सरेज को देखा कि एक्सरेज बेसिकली होती कैसे हैं, मतलब कैसे प्रोड्यूस होंगी।
उसके बाद इनर शेल ट्रांजिशन को देखा और इसके अंदर हमने के सीरीज और एल सीरीज के बारे में प्रॉपरली हमने डिस्कस किया और उसके बाद हमने हल्का सा रिलेशनशिप देख लिया energy, frequency, wave number, wavelength और एटॉमिक नंबर का। तो ये सारी बातें जो है आपको क्लियर हो जानी चाहिए। अगर कोई भी पॉइंट आपको समझ में नहीं आया तो एक तो रिपीट करके देख लें, अगर फिर भी समझ में नहीं आता तो आप जो है कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं और मैं आपको जवाब दूंगा, ठीक है जी। और नेक्स्ट जो हमने इसका टॉपिक डिस्कस करना है वो है लेक्चर नंबर 17, और उसके अंदर हम Moseley law, उसकी कंक्लूजन्स और उसकी जो हमारे पास इंपॉर्टेंस होगी उसको भी डिस्कस करेंगे, ठीक है जी। तो चैनल अगर आपको, अ, पसंद है और वीडियोस आपको पसंद, अ, होती है मेरी, तो आप जो है, अ, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और साथ में अपने दोस्तों के साथ, अ, लाजमी शेयर किया करें इसे, ठीक है जी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।